हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सबका इस क्लास में, जिसमें आज आपको पढ़ाने वाले हैं हम क्लास फोर का एनवायरनमेंट, क्लास फोर का आवर एनवायरनमेंट, जिसमें आज आपको पढ़ाने वाले हैं चैप्टर फाइव, जिसका नाम है from field to the market. इसका क्या मतलब होता है? फ्रॉम मीन्स होता से, फील्ड मीन्स होता खेत, यानी खेतों से कहाँ तक? बाजार तक, खेतों से बाजार तक। इसका मतलब ये है कि आप फसल के बारे में पढ़ेंगे और किस प्रकार से हम किसी फसल को तैयार करके, पैदा करके अपने खेतों से बाजार तक बेचने के लिए ले जाते हैं, इसका ये मतलब है। तो पढ़ते हैं ऐसा, इसमें क्या पढ़ाया जाएगा। यू है, you must have seen green field around you in your village. तो ये आपके एरिया से रिलेटेड होगा, जहां भी आप रह रहे हो वहां ऐसा देखने को आपको मिलेगा। ये कहा जा रहा है यू है, यू मस्ट हैव सीन, आपने खूब देखे हैं। ग्रीन फील्ड मतलब हरे भरे खेत, अराउंड यू अपने चारों तरफ, इन योर विलेज मीन्स अपने गांव में, अपने गांव में आपने अपने चारों तरफ खूब हरे भरे खेत देखे हैं। Which crops are grown in those field, उन जो खेतों में आप हरियाली देख रहे हैं उन खेतों में कौन सी फसल खड़ी है या कौन सी फसल बोई गई है। हैव यू एवर वंडर्ड, क्या आपको ये देख कर कभी आश्चर्य नहीं होता है कि how the lushing crops are grown in these field. Lushing means वही मतलब हरियाली से लदे हुए पत्ते, हरे भरे खेत ही कह सकते हैं, ग्रीन फील्ड ही कह सकते हैं लसिंग को भी। हैव यू एवर वंडर्ड, क्या आपको ये सोच देख करके कभी ये आश्चर्य नहीं होता कि how the lushing crops are grown in this field, इन खेतों में ये ऐसी हरी भरी फसल कैसे की जाती है, कि खेतों में ये फसल खड़ी है, ये हरी भरी इतनी है, आखिर की कैसे गई है। How grains are threshed from them, और उनसे किस प्रकार से अनाज, थ्रेस्ड मीन्स होता है थ्रेशिंग करना यानी बाहर निकालना, किस प्रकार से उस फसल से अनाज को बाहर निकाला जाता है। And how these are sold in the market, और फिर किस प्रकार से इस फसल को या उस अनाज को हम बाजार में जाके बेचते हैं। ये सब चीज़ें देख करके कभी आपने कुछ सोचा, वो ये कहा जा रहा है। Various kind of works are done to grow these crops. Various kind of work means विभिन्न प्रकार के कार्य, यानी बहुत से काम करने पड़ते हैं। आर डन किए जाते हैं, टू ग्रो दीज क्रॉप्स, इन फसलों को पैदा करने के लिए, इस फसलों को खेतों में उगाने के लिए बहुत से कार्य हमको करने पड़ते हैं। लुक एट द पिक्चर, यानी जो चित्र दिए गए आप इनको देखिएगा। Look at the picture given below, जो नीचे दिए गए चित्र हैं इन्हें को आप देखिएगा।
And write the correct order of these steps, और सही ऑर्डर में आप इनको सही क्रम में लगाइएगा। Steps means involve in growing crops, किसी फसल को करने के लिए क्या क्या प्रोसेस अपनाए जाते हैं उनको आप क्रम में लगाइएगा। तो क्रम में लगाने का मतलब यही है कि पहले हम क्या करते हैं कि खेत की जुताई करते हैं, फिर उसमें बीज की बुवाई या पौध की रोपण करते हैं, निराई करते हैं। जब फसल पक जाती है तब हम उसको थ्रेशिंग कर लेते हैं और उसके बाद उसको बोरों में भर करके Market ले जाते हैं। सिंचाई भी करनी पड़ती है, लास्ट में जाके फसल पक जाती है तो हार्वेस्टिंग करते हैं। तो ये सब इसमें हम पढ़ने वाले भी हैं। और ये हम सब लोग जानते हैं आखिर कोई फसल करने के लिए पहले क्या करना पड़ता है। खेत को जोतना पड़ता है, मिट्टी को अच्छा बनाना पड़ता है, फिर उसमें बीज बोए जाते हैं, फिर उसकी निराई की जाती है, समय समय पर पानी लगाया जाता है। फसल जब पक जाती है तब हम उसको अपने घरों में लाते हैं या बेचने के लिए Market ले जाते हैं। आगे देखिए इसमें क्या है। Let's know, आइए जानते हैं the correct order of the order from sowing of crops to selling in in the market. सही ऑर्डर में हम ये समझने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से फसलें उगाई जाती हैं तब जाके उनको बाजार में बेचते हैं। पहला काम होता है प्लोइंग फील्ड, पहला काम होता है खेतों को जोतना, दूसरा होता है उनमें बीज बोना, तीसरा होता है एरिगेशन सिंचाई करना, और चौथा होता है बीडिंग। बीडिंग मीन्स होती है अगर खर पतवार है तो उसकी निराई करना, निराई करना। और हार्वेस्टिंग मीन्स होती है पकी फसल को काटना, और उसकी बाद है delivery, delivering the ready crops to the market, और फिर तैयार अनाज को या तैयार फसल को बाजार में पहुंचाना, यानी डिलीवरी कर देना, उसको भेज देना। इतने काम हमको करने पड़ते हैं। आगे है स्किल्स ऑफ फार्मिंग। स्किल का मतलब होता है कि वो यहाँ तो आप प्रकार समझेंगे खेती करने में हमें कौन कौन से कार्य करने पड़ते हैं। वो पहला कार्य होगा जुताई करना, निराई करना, उसके बाद तो ये सब इसमें एक एक करके हम पढ़ने वाले हैं। My name is प्रेरणा, एक लड़की का नाम है कि वो कह रही है मेरा नाम प्रेरणा है। I am very happy, मैं बहुत खुश हूँ। टुडे मीन्स आज, for the first time in my house, क्योंकि आज मेरे घर में पहली बार the discussion on how to sow the onion was going on, इस बात की हमारे घर में चर्चा हुई है। डिस्कशन मीन्स होती चर्चा होना, बातचीत करना। How to sow कैसे बोया जाता है, ऑनियंस मीन्स प्याज, वाज गोइंग ऑन कि किस प्रकार से प्याज की फसल की जाएगी, इस बात पर आज हमारे घर में आपस में बातचीत हुई, जिसे सुनकर हम बहुत खुश हैं। फादर सेड this, इस पर पिताजी ने कहा। आगे देखते हैं इसमें क्या है। तो father said that this will, हाँ, this time we will sow onion in the small field, कि हम आज अब की बार हम छोटे से खेत में क्या बोने वाले हैं, प्याज। ऑनियन मीन्स होता है प्याज।
We all reached the field, हम सब लोग खेत पहुंच गए। फॉर दिस, इसके लिए we all together loosened the and levelled the soil. अब जैसे हम लोग प्याज की फसल करना चाहते हैं, तो जैसे प्याज की फसल करनी हो या लहसुन की करनी हो, कोई भी फसल करनी हो तो मिट्टी तो बहुत मुलायम होनी चाहिए और लेवल होनी चाहिए। तो वो यही ही कहा जा रहा है कि बी ऑल टुगेदर, हम सब लोग साथ साथ, लूजेंड मीन्स होता है मिट्टी को ढीला किया, यानी खोदा, उसके डेले फोड़े, मिट्टी को अच्छा किया, एंड लेवल्ड उसको एक तार किया, ऊंची नीचे जो मिट्टी हो गई उसको हमने एक तार किया। सॉइल ऑफ फील्ड यानी खेत की मिट्टी को, उसको जोता खोदा और मिट्टी को हमने एक तार किया। In this raised onion beds, देखो ऑनियन बेड्स क्या कहेंगे, जैसे अपने लोग आलू गाड़ते हैं तो कुड़ी बोली जाती हैं, तो उन कुड़ी के अंदर आलू होते हैं, वो वो बेड्स बोले जाते हैं, वो पोटाटो बेड्स कह सकते हैं। अब जिस पर प्याज बोया जाएगा तो इन्होंने आलू जैसी ये कुड़ी बना ली है, इनके बीचों बीच में इन कुड़ियों में वे प्याज के बीज बोना चाहते हैं, तो वो ही कह रहे हैं in this raised onion beds were made. इस प्रकार से हमने प्याज के लिए कुड़ी बना ली, अपनी भाषा हम कुड़ी कह सकते हैं। With the help of hoe, hoe means होता है फावड़ा, जिसे पौरा बोलते हैं अपनी भाषा में, फावड़ा की हेल्प से हम लोगों ने ये कुड़ी बना ली है। अपने आजकल ट्रैक्टर से भी होने लगा है। फॉर गुड हार्वेस्टिंग, अच्छी फसल के लिए। कावडंग मैन्यूर, कावडंग मैन्यूर गाय का गोबर, यानी गाय भैंस का गोबर की खाद जो होती है, was mixed in the soil, तो हमने इसको भी मिट्टी में मिला दिया, यानी घूरा भी उन्होंने अपने खेत की मिट्टी में डाला है। Along with small quantity of pesticide, और कुछ हमने उसकी कीटनाशक दवाइयों का भी प्रयोग उसके साथ किया, यानी थोड़ी मात्रा में हमने अपने खेत में कीटनाशक दवाइयों को भी डाला है। My mother put the seeds of onion in the prepared bed, देखो प्रीपेयर्ड बेड कह दिया, यानी बनाई हुई कुड़ियों में मेरी माँ प्याज के बीज डाल रही हैं, यानी बीज बो रही हैं उनमें। In this way the nursery of onion was ready. Nursery means होती है पौध। देखो प्याज के बीज तो वो ही आएंगे पौध करने के लिए, उससे प्याज नहीं होगा। तो वो यही कह रही है प्रेरणा कि इन दिस वे, इस प्रकार द नर्सरी यानी प्याज की पौध वाज रेडी तैयार हो जाती है। अब इट वाज रिमूव्ड, यानी वहां से हम जैसे अपने धान की फसल करते हैं या प्याज करना तो प्याज की हम लोग पौध लाते हैं, वो उसके खेतों में गाड़ते हैं, धान की पौध लाते हैं खेतों में गाड़ते हैं, तो बीज से नहीं होता, इनकी पौध लगाई जाती है। बीज बोए जाते केवल पौध करने के लिए और वहां से उखाड़ के दूसरी जगह लगा देंगे तब उसकी फसल होगी। तो वो यही कह रही है इट वाज रिमूव्ड मीन्स वहां से हटाएंगे, फ्रॉम द सॉइल मिट्टी से, and put at the equal distance, और दूसरी जगह कहीं पर हम उसको बराबर बराबर दूरियों पर लगा देते हैं। After this a little irrigation of थोड़ी थोड़ी उसमें सिंचाई करनी पड़ती है, वाज डन, यानी हल्के फुल्के पानी की जरूरत भी पड़ती है। एरिगेशन मीन्स होती है सिंचाई करना।
So that soil remains moist, जिसकी वजह से मोइस्ट मीन्स क्या होती है, नम, मिट्टी नम बनी रहे। रिमेन्स मीन्स बनी रहे, मोइस्ट मीन्स नम, मिट्टी के अंदर नमी बनी रहे। And the plant get fixed properly, और अच्छी तरीके से पौधा मिट्टी में जमा हो जाए, अच्छे से पौधा मिट्टी में लग जाए या मिट्टी उसकी जड़ को अच्छे से पकड़ लें, तब जाके हम इस फसल को तैयार कर पाएंगे। तो इसमें आपने ये सीखा है कि किस प्रकार से किसी फसल की नर्सरी या पौध तैयार की जाती है और फिर उसे हम दूसरी जगह लगा देते हैं। आगे पढ़ेंगे बीडिंग या टिलिंग, निराई करना या गुड़ाई करना, ये हम अगली क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।